नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस video को लाइक जरूर करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो Sastra Sanatan Gyan channel को सब्सक्राइब करें। अगर आप श्री विष्णु के भक्त हैं तो इस video को व्हाट्सएप, फेसबुक पर शेयर जरूर करें ताकि श्री विष्णु आपकी हर एक मुराद को पूरा करेंगे। तो video को अभी के अभी शेयर जरूर कर दे, साथ ही साथ एक लाइक तो जरूर करिएगा। घर में कुत्ता पालने से इंसान को स्वर्ग मिलता है या नर्क सुख मिलता है या भूख गरीबी आती है या मेरी उत्था न होता है या इस बात को हम सबको समझ लेना चाहिए, क्योंकि आज के समय में अक्सर ज्यादातर घरों में कुत्ता पाला जाता है और आजकल तो ऐसा चलन हो गया है कि कुत्ते को लोग अपने घरों में इस प्रकार से रखते हैं जैसे स्वयं और स्वयं का परिवार रहता है। जो स्वयं खाते हैं वही कुत्ते को खिलाते हैं, जहां स्वयं सोते हैं वही कुत्ते को बुलाते हैं। कुछ कुछ लोग तो एक ही थाली में कुत्ते के साथ भोजन करते हैं, उसका मुख चूमते हैं, यहाँ तक कि जिस बेड पर सोते हैं उसी पर उनके साथ कुत्ता भी होता है। मित्रों, अब सवाल यह है कि क्या कुत्ते के पालने से उसे अपने साथ घर में रखने से अमीरी आती है या गरीबी, स्वर्ग मिलता है या नर्क शुभ है? आज कुत्ते को अपने साथ घर में रखना कहाँ तक उचित है? बस इसी बात को हमें इस video के माध्यम से समझना है। मित्रों, आज के video बड़े ही महत्वपूर्ण होने वाली है, इसलिए video को इसके मत कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं आज की मार्मिक कहानी। एक समय की बात है, किसी गांव में एक सेठ रहता था। सेठ बहुत ही भला इंसान था। सेठ सभी जीव जंतुओं से बहुत प्रेम करता था और सेठ बहुत सारा दान पुण्य पूजा पाठ हर समय करता रहता था। सेठ के लोग बहुत प्रशंसा करते थे और कहते थे कि सेठ बड़ा ही नेक दिल इंसान है, भगवान ऐसी पुण्यात्मा छेद को जरूर स्वर्ग में स्थान देंगे। और यह सच है, बधु मनुष्य के शुभ और अशुभ कर्मों का फल उसे स्वर्ग और नरक के रूप में भोगने को मिलता है। उसके अच्छे बुरे कर्मों का फल उसे सुख और दुख के रूप में भोगना पड़ता है। शुभ कर्म करने वाले को परमात्मा स्वर्ग में स्थान देते हैं और अशुभ कर्म करने वालों को नरक की प्राप्ति होती है। सेठ के बारे में लोग यही सोचते थे कि सेठ को उसके दान पुण्य का फल उसे स्वर्ग में जाकर जरूर मिलेगा। मित्रों, आपको एक बात और बता दे, सेठ को कुत्तों से बहुत लगाव था।
इसलिए सेठ ने अपने घर में कुत्ते को पाल रखा था। सेठ उस कुत्ते से बहुत प्यार करता था। रोजाना उसे अच्छा भोजन खिलाता था, उसे सुगंधित पानी से स्नान कराता था और अपने साथ ही उसे बिस्तर पर सुलाता था। यही उसकी दिनचर्या थी। और सेठ का कुत्ता भी शेर का इतना लाडला था कि वह पूरे घर में घूमने भरने के लिए आजाद था, कहीं पर जाने की उसे कोई पाबंदी नहीं थी। एक बार को सेठ के पास सिर्फ के नौकर को जाने की मनाही थी, पर फिर का कुत्ता सेठ के चाहे कुछ भी करता हो, सिर्फ चाहे उस समय कुछ भी करता हो, ता उस समय भी कुत्ता पहुंच जाता था। धीरे धीरे समय गुजरता चला गया। एक दिन से बीमार पड़ जाता है और अचानक से उसकी ज्यादा तबीयत खराब हो जाती है। उसे बीमारी के चलते सेठ की मृत्यु हो जाती है। दर्शक बधू सेठ के मरने के बाद सेठ के नाते बेटों ने सब लोग मिलकर आते हैं और छेद का अंतिम संस्कार करते हैं। उधर शेर की आत्मा को यम के दूत उसे लेकर के यमलोक को चल देते हैं। दोस्तों, गरुड़ पुराण में बताया गया है कि जब यमदूत आत्मा को लेकर जाते हैं तो उसे जजीरों में बांधकर पैदल ही लेकर जाते हैं। बताते हैं कि जब यमदूत आत्मा को लेकर जाते हैं तो धरती से लेकर यमलोक पूरी तक कई बाधाओं को पार करके उसे जाना होता है। उसी तरह हेमराज के आदेश पर या लूट सेठ की आत्मा को लेकर पैदल ही लोग पुरी की यात्रा कर रहे थे। दर्शक बधु कुछ दूर चलने के बाद रास्ते में सेठ का पहली बाधा से सामना होता है। सेठ के रास्ते में बहुत ही गहरी नदी पड़ती है। उस विशाल नदी का न कोई और छोर था। सेठ उस नदी को देखकर भयभीत हो जाता है। तब यम के दूत से कहते हैं, हे सेठ, तुम्हें इस लबी को पार करके ही आगे का रास्ता तय करना है। सेठ बोला, पर मुझे तो तैरना नहीं आता है। तब यमदूत कहते हैं, या फिर क्या तुमने कभी अपने जीवन में गाय का दान किया है? यदि तुमने गाय का दान किया होगा तभी तुम इस नदी को पार कर सकते हो। जरा अपने जीवन की उन घटनाओं पर दृष्टि डालकर देखो तो सही। मित्रों, यमदूतों के बात सुनकर सेठ अपने उस दान का ध्यान करने लगते हैं, क्योंकि उसने अपने जीवन में सच्चे मन से गाय का दान भी किया था। जैसे ही उसने अपने उस पुण्य कर्म को याद किया, बद हो उसे एक गाय उस नदी पर प्रकट हो जाती है। यमदूत जैसे ही सेठ को लेकर के उस नदी के ऊपर से चले तो वह गाय भी सेठ के आगे आगे चलने लगे। क्षेत्र ने फौरन उस गाय की पूंछ पकड़ ली। डायना बड़ी आसानी से छेद को नदी के उस पार पहुंचा दिया से बड़ी आसानी से उस पहली बाधा पार कर जाते हैं। उसके बाद यमदूत सेठ को लेकर फिर आगे को चलते हैं।
थोड़ी दूर आगे चलने पर सेठ के मार्ग में बड़े भयकर काले काले कुत्ते आ जाते हैं और सेठ को चारों तरफ से घेर लेती है। कुत्तों को देखकर से द्वारा भयभीत होता है। उसके समझ में नहीं आ रहा था कि इन कुत्तों से कैसे जान बचाई जाए। तब यमदूत कहते हैं, अरे सेठ जरा याद करो, क्या तुमने कभी कुत्तों को भोजन खिलाया है? अगर तुमने कुत्तों को भोजन खिलाया होगा तभी एक कुत्ते तुम्हारा पीछा छोड़ देंगे और तुम्हें यहां से जाने देंगे। दर्शक बद हो। जूतों की बात सुनकर वो सिर्फ सच्चे मन से कुत्तों का आह्वान करने लगता है। उसे याद आता है कि वह कुत्तों से बहुत प्रेम करता था, यहां तक कि यह कुत्ता उसके घर में भी पड़ा था, जिसके साथ उसने बहुत ममता रखी थी। सेठ जैसे यह बात याद करता है, वैसे भी सारे कुत्ते सेठ का रास्ता छोड़ देते हैं। सेठ यमदूतों के साथ फिर आगे के लिए चल देता है। मित्रों, चलते चलते वो एक ऐसे भी पर पहुंचता है जहां ही का हुए थे। सेठ ने देखा कि अगले साल का हुआ सेब के पास आता है और सेठ के सिर में अपनी चोट से बार बार चूट मारता है। सेतु करवा की मार से बहुत व्याकुल हो रहा था। सेठ ने यमदूतों से कहा है, यम के पार्षदों, यह करवा बेवजह मुझे क्यों चोट पहुंचा रहा है? तब यमदूत कहते हैं, ये सेठ जी जरा याद करो, क्या तुमने कभी अपने जीवन में साधु सतों की सेवा की है? यदि तुमने सेवा की होगी तो यह करवा यहां से चला जाएगा, अगर नहीं की होगी तो यह बात उन्हें चोट मारकर घायल करता रहेगा। मित्रों से जैसे ही याद करता है कि उसने अपने जीवन काल में अनेकों साधु सतों की सेवा की है और अपने माता पिता की भी सेवा की है और अपने द्वार पर आने वाले हर एक साधु सत का सत्कार किया है। उसी समय वह करवा वहां से भी पुरुष पाकर चला जाता है। मित्रों, सेठ यमदूतों के साथ फिर से आगे को चलते हैं और चलते चलते वो एक कांटे कबीलों से भरे हुए बद से हो कर गुजरते ही सेठ के पैरों में हजारों कांटे चुभ जाते हैं। सिर्फ चिल्लाता है, उसके पैर लहूलुहान हो जाते हैं। सेठ यमदूतों से कहता है, ये यम कोई दो तो मुझे इस भयकर वेदना से बाहर निकालो। कांटर चुभ जाने के कारण मेरे पैर में भयकर पीड़ा हो रही है। तब यमदूत पूछते हैं, या फिर तुम अपने जीवन में उन घटनाओं को याद करो जिसमें तुमने किसी गरीब हो, किसी नगे पैर वाले को जूते या चप्पल दान में दिए हैं।
मित्रों से तो बड़ा ही दानी धनबाद हुआ था, उसने अनेकों बार लोगों को जूता चप्पलों का दान किया था। जैसे ही उसने अपना यह पुण्य कर्म याद किया वैसे ही उसके पैरों में नए जूते आ जाते हैं। इस प्रकार से फिर यमदूतों के साथ आगे कुचल देता है। उसके मार्ग में कई बाधाएं आती है और सेठ के फोन कर उसे उन बाधाओं से पार लगा देते हैं। कई दिनों के बाद यमदूत सेठ को लेकर यमराज के पास आते हैं। यमराज चित्रगुप्त से कहते हैं, यह चित्र को इस सेठ के जीवन का वही खाता खोलकर के देखो, इसमें कितने फोन और कितने पाप किए हैं। तब चित्रगुप्त सेठ का जीवन काल देखते हैं और यमराज को बताते हैं कि हे स्वामी, इस क्षेत्र में तो अपने जीवन में बहुत पुण्य के कार्य किए हैं, भगवान का भजन भी किया है, मगर इसमें एक सबसे बड़ी गलती की है जिसकी वजह से उसके सारे पुण्य निष्फल हो गए हैं। इसके कर्मों के अनुसार यह वास्तव में फर्क का अधिकारी था, लेकिन उसे गलती के कारण यह फर्क से वंचित हो रहा है। चित्रगुप्त की बात सुनकर सेठ बड़ा चिता में पड़ जाता है। छेद पूछने लगता है, हे धर्मराज, मेरी पूजा पाठ में, मेरे पुण्य कर्मों में ऐसी क्या कमी रह गई जिसकी वजह से मुझे स्वर्ग में स्थान नहीं मिलेगा? तब धर्मराज कहते हैं, यह साहूकार तुम्हारी ये गलती इतनी बड़ी है कि सारे पुण्यों को इसने निष्क्रिय कर दिया है, जिसकी वजह से तुम्हारे पूर्वजों की आत्माओं को अभी तक मुक्ति नहीं मिली है। ठीक उसी तरह से तुम्हें भी स्वर्ग से वंचित किया जाता है और तुम्हें भी अपने पूर्वजों की तरह भटकना होगा। तब सेठ बड़ी दुविधा में पड़ जाता है और पूछता है, महाराज मेरी गलती क्या है? मेरी गलती तो बताइए। धर्मराज समझाते हैं, यह साहूकार तुम्हारी गलती यह है कि तुमने कुत्ता पाला था और कुत्ते में अधिक ममता होने के कारण तुमने उसे हर समय हर कार्य करते समय अपने साथ रखा था। खाते पीते सोते जागते उठते बैठते पूजा पाठ करते समय तुमने कुत्ते को अपने पास रखा है। तुम नहीं जानते हुए कि कुत्ता एक घृणित यौनिक अपराधी है। कुत्ते को खिलाना पिलाना एक अलग बात है। कुत्ता एक अजीब है, उस पर दया करना मनुष्य का धर्म है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आप उसे रसोई में लाकर बैठा लो। इसका मतलब यह भी नहीं है कि आप उसे पूरा घर में बैठा दूंगा। इसका मतलब यह भी नहीं है कि आप उसे अपने पास लेटा लूगा। उसकी व्यवस्था अपने घर से, अपने पूजा स्थल से, अपने रसोई घर से अलग होने चाहिए। उसके रहने खाने का बंदोबस्त खूब करो, लेकिन अपने घर से अलग रहना पूजा स्थल से दूर होना चाहिए।
ये सेक्सी तुम्हारी गलती यह है कि तुमने उस कुत्ते को सदैव अपने पास रखा था, जिसकी वजह से देवताओं ने तुम्हारे द्वारा किया गया दान और भोजन ग्रहण नहीं किया है। जाए गा यदि कुत्ता घर में हो और किसी का देहांत हो जाए तो देवताओं तक पहुंचने वाली सभी वस्तुएं भी देवता स्वीकार नहीं करते हैं। कुत्ते के छू जाने पर ब्राह्मणों के पवित्र यज्ञ भी खड़ित हो जाते हैं। भोग के लिए निकाली गई वस्तु अपवित्र हो जाती है। कहते हैं धर्मानुसार कुत्ता पालने वालों के यहाँ पर तो ब्राह्मण भी नहीं जाते हैं। वही अगर कुत्ता यदि किसी को सोख लेता है तो सूखने मात्र से ही ईशान अपवित्र हो जाता है। वही अगर कुत्ते की दृष्टि जिस भोजन पर पड़ जाती है तो वह भोजन भी खाने के योग्य नहीं रहता है। इन्हीं कर्मों से कुत्ते को कभी घर के अंदर नहीं पालना चाहिए। उसके रहने खाने का स्थान सदैव अलग होना चाहिए। आप उसे अच्छा से अच्छा खिलाए, कौन मना करता है, आप उसकी केयर करें। कौन मना करता है, आप उसकी देखभाल करें, कौन मना करता है, लेकिन अलग स्थान पर जिस तरह पशुओं के लिए तबेले होते हैं, घोड़ों के लिए असफल होता है, उसी तरह कुत्ते का भी एक निश्चित अलग स्थान होना चाहिए। एक बार धर्मराज युधिष्ठिर को स्वर्ग के दूतों ने स्वर्ग में ले जाने से मना कर दिया था, क्योंकि उनका दोष सिर्फ यह था कि उनके साथ एक कुत्ता था। धर्मराज ने पूछा भी था कि इस कुत्ते ने मेरा दुख सुख में साथ नहीं छोड़ा है, तुम्हें इसको स्वर्ग में क्यों नहीं ले जा सकता। तब स्वर्ग के अधिपति देवराज इंद्र ने धर्म से कहा था कि धर्मराज, आप धर्म के मर्मज्ञ हो, आपको समझाना हमारी मूर्खता होगी। फिर भी मैं कहना चाहूंगा कि कुत्ता पालकर हर समय अपने साथ रखने वाले को स्वर्ग में कोई स्थान नहीं दिया जाता है, क्योंकि उसके द्वारा किए जाने वाले सारे ने निष्फल हो जाते हैं। ऐसे मनुष्य के द्वारा किए गए पुण्यों का फल हुआ बसु नाम का राक्षस कर लेता है। और तो और उस घर के सदस्य जो कोई व्यक्ति दान पुण्य हवन और हुआ बाबरी इत्यादि बनवाता है, जो भी पूर्ण करता है, वो सब घर में कुत्ते पालने से या कुत्ते की दृष्टि में मात्र से ही सारे पुण्य फल नष्ट हो जाते हैं। इसलिए कुत्ते को पालना वर्जित नहीं है, पर घर में हर समय अपने साथ रखना वर्जित है। और ऐसे मनुष्य का भले ही वो चाहे कितना ही पुण्यवान हो तो भी स्वर्ग में नहीं जा सकता। धर्मराज बोले ही सेठ, मैं किसी जीव के खिलाफ नहीं हूँ, सारे जीव परमात्मा ने बनाए हैं।
सबके अदर ईश्वरीय प्रकाश विद्यमान है। समस्त जीवों पर मनोज को दया करनी चाहिए, सबका संरक्षण करना चाहिए। कुत्ते का भी संरक्षण होना चाहिए, उसे मारना पीटना नहीं चाहिए, उसके भोजन पानी का बंदोबस्त होना चाहिए। क्योंकि कहते हैं हर घर में बनने वाले भोजन में एक रोटी पर कुत्ते का अधिकार होता है। जो लोग ऐसे जीवों को बेवजह परेशान करते हैं, बेवजह मारते पीटते हैं, निश्चित रूप से में पाप के भागी होते हैं और उन्हें नर्क भाग्य भी होना पड़ता है। इसलिए मित्रों ध्यान रखना, कुत्ते का संरक्षण करो, परंतु नियमानुसार घर के अंदर उसे अपने बेड पर लेकर मत जाओ, उसे रसोई घर में मत ले जाओ, उसे पूरा घर में मत लाओ। कुत्ते के साथ समय बिताने के बाद मनुष्य को स्वयं को भी पवित्र करना चाहिए। बिना स्नान की पूजा पाठ यज्ञ दान नहीं करना चाहिए। शास्त्रों का ऐसा मत है कि घर के अंदर सिर्फ गाय माँ और भी को भी आने की अनुमति होनी चाहिए। इनकी सेवा से मनुष्य पवित्र होता है और पुण्य फल का अधिकारी भी होता है। घर के बाहर या किसी एकांत स्थान पर रखकर कुत्ते की सेवा करनी चाहिए। अन्य छोटे छोटे जीवों को भी भोजन कराना चाहिए। परंतु दोस्तों, हमने देखा है कि लोगों ने उल्टी परंपरा बना रखी है। जिस घर के अदर माता पिता गाय माता और की सेवा होनी चाहिए, माता पिता और गाय माता को लोग घर से बाहर निकाल देते हैं और कुत्ते बिल्ली खरगोश चूहों को घर के अदर पाल कर रखते हैं। आज बेचारी गायों की दुर्दशा है, घर से बाहर सड़कों पर कचरे के ढेर में पूर्व में भूखे प्यासे भटकती रहती है। माँ बाप को घर से उठाकर बाहर फेंक दिया जाता है और घर में रखकर कुत्तों की सेवा की जाती है। जिन घरों में ऐसा होता है उस घर का एक न एक दिन पतन होना तय है। निश्चित ही उस घर में गरीबी एक दिन पाव पसार लेगी, दुखों का पहाड़ निश्चित ही उस घर पर टूटेगा। मित्रों, बड़ी शर्म आती है यह देखकर के मनुष्य मानवता को भूलकर बसपा की ओर बढ़ता चला जा रहा है। मनुष्य जैसे कदम तो वह ही नहीं पशुओं के प्रति धारण कर ली है। जो पशु स्वयं इस पृथ्वी पर आकर नरक भोग रहे हैं, मनुष्य भी उनकी तरह बनता चला जा रहा है, उन्हें की नकल उतार रहा है। ऐसे लोगों को स्वर्ग की प्राप्ति कैसे हो सकती है?
जो लोग धर्म को भूल गए हैं उनके घर में सुख समृद्धि कैसे आ सकती है? पूजनीय गाय माता, पूजनीय माता पिता, पूजनीय गुरुजी यदि घर से बाहर जाकर दुख भोग रहे हैं तो आपको कैसे मिल सकता है? उस स्थिति में आप चाहे जितना दान पुण्य कर लोग, आपको कभी स्वर्ग की प्राप्ति नहीं होगी। स्वयं को और अपने परिवार को नर्क से बचाना है, दुखों से बचाना है तो इन नियमों का पालन करना ही होगा। घर में रखकर माता पिता और गाय की सेवा करनी चाहिए। कुत्ते और बिल्ली को अगर पालने का ज्यादा ही शौक है तो घर से बाहर अलग स्थान बनाकर रहा था उसमें रखो। उन्हें भूल कर भी अपने घर के स्तर पर पूजा स्थल पर लाने की भूल न करे। उन्हें किसी निश्चित स्थान पर उनके भोजन पानी की व्यवस्था करे। कुत्ते को भोजन कराने के शास्त्रों में अनेक फायदे बताए गए हैं। कहते हैं कुत्ते को खाना खिलाने से घर के अंदर सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है। आपके दिमाग के अंदर से नकारात्मकता निकल जाती है। वही कुत्ते को खाना खिलाने से यमदूतों का भय भी नहीं रहता है। कुत्ते के अंदर एक विशेषता और होती है। कुत्ता नकारात्मक शक्ति को सुनकर पहचान लेता है, जैसे भूत प्रेत आदि को उठता देख नहीं सकता है। जिस घर के लोग कुत्ते को खाना खिलाते हैं, ऐसे घरों में कभी भी बुरी आत्माएं प्रवेश नहीं करती है। कुत्ते को रोटी खिलाने से शनि दोष का प्रभाव कम होता है और आपके ऊपर आने वाला बुरा वक्त, बुरा हादसा, बुरी घटना टल जाती है। आकस्मिक दुर्घटना का डर भी खत्म हो जाता है, क्योंकि कुत्ते को पहले से ही दुर्घटना का आभास हो जाता है। इसलिए यदि कुत्ते को कभी पालना हो तो घर के अंदर नहीं बल्कि घर के बाहर किसी निश्चित स्थान पर ही पालना चाहिए। कुत्ते को घर के बाहर पालने से और खाना खिलाने से हमेशा घर की उन्नति होती है, शोक नहीं आता। और कुत्ते को पालने का विशेष फायदा यह है कि वह घर के बाहर रहकर था आपके घर की रखवाली करता रहेगा। मित्रों, उधर धर्मराज में छेद को यह सारी बातें समझाई गई है कि मनुष्य को मनुष्य के कुछ नियमों को बनाकर रखना चाहिए, तभी वह स्वर्ग का अधिकारी बन पाता है। शेर कहने लगा, धर्मराज आपने मुझे बहुत महत्वपूर्ण ज्ञान बताया है, लेकिन अब क्या हो सकता है? अब मैं चाह कर भी नियमों का पालन नहीं कर सकता क्योंकि मेरी मृत्यु हो चुकी है और फिर से मनुष्य जन्म पाना असंभव है। पता नहीं मैं कब और कितने दिनों के बाद मनुष्य बनकर पृथ्वी पर जाऊंगा, क्योंकि पूजा पाठ, भक्ति भाव, नियम, संयम यह सब मनुष्य शरीर में ही हो पाते हैं।
धर्मराज बोले, सेठ अब तो तुम्हें यह जन्म कुत्ते के रूप में बिताना पड़ेगा, क्योंकि तुम्हारे ममता मनुष्यों से अधिक उतने में रही थी और मरते समय भी तुम्हें अपने कुत्ते की बहुत याद आ रही थी कि मेरे जाने के बाद मेरे कुत्ते का क्या होगा, वही स्मृति लेकर तो मरे हुए, इसलिए तुम्हारे पुण्य फल को निष्फल हो ही गई तो मैं कुत्ते की योनि में भी जन्म लेना पड़ेगा था। जाओ, मैं तुम्हें फिर से पृथ्वी पर भेजना होगा कुत्ते के रूप में। मित्रों, इस प्रकार से वो सेठ कुत्ता बनकर धरती पर आ जाता है। तो दोस्तों, अब तो आप समझ ही गए होंगे कि कुत्ते का स्थान कहाँ होना चाहिए और कुत्ते को रोटी खिलाने से क्या फायदा होता है। इस प्रकार यह कथा सुनाई है। उम्मीद है आपको यह कथा पसंद आई होगी तो कमेंट करके अवश्य बताएं। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट में जय श्री हरि विष्णु अवश्य लिखे। साथ ही चैनल Sastra Sanatan Gyan को सब्सक्राइब करें। आप सभी का धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।